तो ऐसे सोता है विहान हमेशा, ऐसे ऐसे करती हूँ पूरी रात घुमाऊँगी फिर ऐसे हो जाएगा, फिर ऐसे। और मैं देखो इतनी सी सीट, कितनी सीट है देखो, ये ऐसे सोता है और मैं इतनी सी सीट में एक करवट करके ऐसे लेटी रहती हूँ।
आप लोग मुझसे कमेंट में पूछते हो कि निधि आप सुबह इतनी जल्दी कैसे उठ जाते हो, तो मैं अपना तरीका बताती हूँ। मेरे पास तीन मोबाइल फ़ोन है, मैं हर मोबाइल फ़ोन में अलार्म भरती हूँ। एक फ़ोन में मेरा अलार्म होता है पाँच बज के पचास मिनट का, दूसरे में होता है छः बजे का, तीसरे में होता है छः बज के दस मिनट, छः पंद्रह, इस तरीके से। और उनमें से एक मोबाइल फ़ोन मेरे साथ रहता है, दो फ़ोन मैं दूसरे कमरे में रख देती हूँ। तो एक फ़ोन में बजना शुरू हो जाता है अलार्म, तो उसको उठ के बंद करती हूँ, फिर दूसरे फ़ोन का <laughs> इतनी देर में बजना शुरू हो जाता है। तो इस तरीके से मेरी नींद खुल जाती है। तो आज सुबह उठ गई थी मैं सुबह सात बजे, ज़्यादा छः पचास पे उठ गई थी, सात बजे मैंने बिस्तरा छोड़ा और फिर ब्रश ब्रश करने लग गई थी। ब्रश करके आज मैंने गीज़र ऑन कर दिया था। यहाँ पे इलेक्ट्रिक गीज़र है और इलेक्ट्रिक गीज़र को दस पंद्रह मिनट पहले ऑन करना पड़ता है। तो फिर मैं गर्म पानी में नहा के अपना आज ये मैंने सूट पहन लिया था। कपड़ों के मामले में ऐसा है, मेरा वज़न इस टाइम थोड़ा सा ज़्यादा है, हो रखा है, तो आधे कपड़े मेरे को आते नहीं हैं जो टाइट हो चुके हैं, आधे कपड़े मुझे अच्छे से फिट आ जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने आज वैसे ही मैच बनाया था सूट का, इसके साथ की ना पज, पजामी नहीं थी ये, मैच ऐसे ही बना दिया था। और ये खिलौने विहान इस घर में ले आया था, कल खेल रहा था रात को बैठ के। तो अभी मैंने काजल लगा लिया था आंखों में, और आज मैंने पता नहीं कौन सी ब्रांड का काजल लगा लिया, मेरे पास एक रखा हुआ था और वो मेरी आंखों में जलन कर रहा है, मुझे सूट नहीं करता। तो काजल लिपस्टिक लगाने के बाद मैं अपने बालों में कंघी करने लग रही हूँ। और जब से मैं ट्रीटमेंट ले रही हूँ ना, मेरे बाल बिल्कुल नहीं झड़ते अब। पहले बाल कितने मेरे टूटते थे, और अब मैं आज आपको अभी दिखाऊंगी कंघी करने के बाद मेरे इतने से बाल, इतने तो वैसे ही मतलब टूट जाते हैं। बहुत ही कम हेयर फॉल हो रहा है अभी मेरा, अच्छा और अच्छा रिजल्ट मुझे मिल रहा है। और जो मेडिसिन्स हैं हेयर फॉल रोकने वाली, वो भी मुझे बहुत अच्छे से सूट कर गई है। तो मैं तो मुझे तो बहुत बेनिफिट हो रहा है। तो यहाँ पे फटाफट सुबह सुबह पहले कंघी कर लेती हूँ, क्योंकि पहले तो मेरे को ऐसा होता था मैं बालों में कंघी भी करना पसंद नहीं करती थी, क्योंकि इतने हेयर फॉल हो जाता था ना बालों को, फिर मैं देखती थी हाय दिल दुखता है ना कि हाय इतने बाल टूट रहे हैं आपके, तो बालों में कंघी भी मेरे को करते हुए अच्छा नहीं लगता था। बट अब मेरे बाल काफ़ी स्ट्रॉन्ग और मजबूत हो गए हैं, और कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रही हूँ, सच बता रही हूँ। तो चलो अपने बालों को अब मैं अच्छे से मैंने कंघी कर ली है, तो इनको मैं रबड़ बैंड से बांध लेती हूँ। बाकी हाँ, चोटी बना के जब हम रखते हैं ना बालों की, तब तो बिल्कुल भी बाल नहीं टूटते। मैंने एक दिन बनाई थी ना, तब एक या दो दिन बना के रखी थी, तो बालों में कंघी से तो देखो, ये देखो मैं यहाँ पे दिखा रही थी, आज मैंने पूरे बालों में कंघी करी है। कंघी करने के बाद ये देखो ये इतने से बाल। बाकी मेरे ना बाल ज़्यादा टूटते इसीलिए क्योंकि मैं बाइक वगैरह ज़्यादा चलाती हूँ।
तो बाल ना उड़ते हैं हवा में। तो उसकी वजह से ड्राई हो जाते हैं जैसे एयर की वजह से। और फिर मैं चली गई मम्मी वाले मतलब साथ वाले घर में और यहाँ पे मैंने अपना वज़न चेक किया, बहत्तर पॉइंट दो के जी वज़न मेरा आ रहा था, सेवेंटी टू पॉइंट टू के जी। तसल्ली सी नहीं हुई <laughs> तो मैंने दोबारा खड़ी हो गई मशीन पे, मैंने कहा नहीं यार कल तो कम आ रहा था, लेकिन आज सच में ज़्यादा आ रहा है। देखो सेवेंटी टू पॉइंट टू के जी है, लेकिन सेवेंटी फोर पे आ गया था मेरा इस सर्दियों में मेरा वज़न, दो किलो तो ऑलमोस्ट मेरा कम हो गया। उसके बाद मम्मी भी आ गई, बोलते चलो मैं भी वज़न चेक कर लेती हूँ, तो मैं मम्मी का वज़न देख रही थी यहाँ पे करीबन चौंसठ पॉइंट नौ के जी ऐसे कुछ था, मतलब लगभग लगभग पैंसठ किलो है। पहले एक टाइम पे मेरी मम्मी का वज़न 105 किलो हुआ करता था, मतलब ल-, बहुत ल-, मतलब मेरी मम्मी हमेशा मोटे रहते, हमेशा हेल्दी थे, हेल्दी भी नहीं कहूँगी, मतलब हैवी साइड थे। उनका वज़न इतना ही रहता था, 102 किलो, 100 किलो, 105 किलो। जब हम छोटे-छोटे बच्चे थे ना, मेरे मम्मी अच्छे हेल्दी थे, बट अब शुगर की वजह से उनका वेट डाउन चला गया और वो कमज़ोर हो गए, क्योंकि शुगर में वज़न कम हो जाता है। यहाँ विहान सो के उठा, उठते ही मुझसे ना विहान के मामू लाए थे ना ये बोतल दूध की, तो वो मांग रहा था, बोलता मुझे पीनी है, तो मुझसे बोतल खुलवा दी, दो चार घूंट पी बस, उसके बाद पी भी नहीं। उसके बाद विहान को आज मैंने नहलाया था, नहलाने के बाद तैयार करके फिर मैं स्कूल के लिए तैयार कर दिया था। और, अ, बस ऐसे ही रहता है सुबह सुबह तो विहान कुछ नहीं खाता, विहान को पार्क में लेके जाती हूँ तब जाके बस चार पाँच पीस सेब के खा लिए बस, इस-, इससे ज़्यादा नहीं खाता है बच्चा, बड़ा सुबह के टाइम मुश्किल होती है। तो ये देखो मेरा कॉम्बिनेशन, ऊपर ग्रीन कलर का मैंने कमीज़ पहन लिया है और नीचे ये, अ, मैरून कलर मैंने, ए, प-, मैं, प्लाजो मेरे पास रखा हुआ था, तो वैसे ही कुछ कॉम्बिनेशन मैंने बनाया है। और देखिए अब आप लोगों से कुछ सीरियस पॉइंट पे बात करती हूँ, आप इस तरीके के कमेंट्स मत किया कीजिए, देखिए अच्छा नहीं लगता, पता नहीं क्यों आप कर रहे हो इस तरीके के कमेंट्स, मैं क्या ही बोलूँ। ये देखो पहले तो टिफ़िन विहान का, मैं बात कर रही हूँ अपनी इससे पहले वाली वीडियो पे, मतलब आप लोगों ने कितना गंदा गंदा लिखते हो, मतलब अगर एक मतलब सच में एज अ यूट्यूबर ना, हर एक यूट्यूबर को ना मतलब जो उसके फॉलोअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, कुछ ना कुछ ऐसे गिफ्ट देते ही हैं, जैसे बच्चों को दे देते हैं, कभी कुछ जैसे छोड़ उनके जन्मदिन पे दे देते हैं, वैसे भी देते रहते हैं, तो लेकिन उनको कोई कुछ गलत नहीं बोलता। और अगर मेरे को सब्सक्राइबर सर ने अगर विहान के लिए कपड़े दे दिए, अ, शर्ट वगैरह, तो कमेंट में देखना कितनी बकवास लोग करने लग रहे हैं। मतलब सच बता रही हूँ, यहाँ पे ना लोगों, लोगों को एक वो मिला हुआ है ना कि वो टाइप कर सकते हैं, तो उनके जो मन में आता है वो लिख देते हैं, ये भी नहीं सोचते कि यार किसी को के बारे में आप कितना गलत लिख रहे हो, नहीं लिखना चाहिए ना इस तरीके का। बट चलो कोई नहीं, जिसकी जैसी सोच, अ, हम किसी की सोच को कंट्रोल नहीं कर सकते। लेकिन मैं भगवान जी से यही दुआ करूँगी, जो मेरे बारे में इतना गलत लिखता है कमेंट में, भगवान उसको भी सारी खुशियाँ दे, क्योंकि मैं, मैंने अपनी लाइफ में बहुत दुख झेले हैं और मैं नहीं चाहती कि ज़िंदगी में कोई भी इंसान दुखी रहे, क्योंकि हाँ हर किसी को खुशियाँ मिलनी चाहिए, चाहे वो कोई भी हो। तो चाहे वो मुझे कोई नेगेटिव लिखे या गलत भी लिखे, मैं उनके लिए भी भगवान से यही प्रार्थना करती हूँ कि भगवान उनको भी सारी खुशियाँ दे और उनकी लाइफ में भी अच्छा अच्छा हो। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे विहान को मैं फिर यहाँ पे छोड़ आई थी स्कूल। स्कूल छोड़ने के बाद मैं सीधा आ गई थी यहाँ पे हमारे मंडी में है, ये एक सब्जी मंडी है, पुरानी है सब्जी मंडी। यहाँ पे एक ढाबा लगता है और यहाँ से ना मैं पिछले दो ढाई महीने पहले ही, मुझे याद है सर्दियों में मैं आलू के परांठे लेकर गई थी, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आए थे। पैक करवा के लेके गई थी। ये ना अलग है तरीके के आलू के पराठे बनते हैं यहाँ पे, तवे वाले नहीं होते हैं, ये तंदूर के परांठे होते हैं, जैसे तंदूर में जैसे नान की तरह होते हैं और ये बहुत अच्छे होते हैं, टेस्टी होते हैं। इनके नान भी अच्छे हैं और ये भी अच्छे लगते हैं मुझे आलू के पराठा। तो तीस रुपये का एक पराठा देते हैं, ये साठ रुपये की प्लेट होती है, सिक्सटी रुपीज़ की। अगर एक हाफ़ लो तो फोर्टी रुपीज़ की, अगर फुल लो तो सिक्सटी रुपीज़ की। तो मैंने एक ऑर्डर कर दी थी प्लेट यहाँ पे विहान को स्कूल छोड़ के आके उसको उसका काम करके, और विहान को टिफ़िन में मैंने नमकीन चावल दिए थे, सुबह घर में बने थे नमकीन चावल। और यहाँ पे मैं किताब पढ़ रही थी, जब तक मेरा ऑर्डर आ नहीं जाता है तब तक मैं बुक पढ़ूंगी। ये टाइम मैनेजमेंट के ऊपर बुक है कि टाइम को सही तरीके से कैसे मैनेज करना चाहिए। अच्छा, मुझे मैं अब से थोड़ा सा ना ये किताबें भी अच्छे से पढ़ूँ पढ़ूँगी, क्योंकि इनसे किताबें कहते हैं ना इंसान की सबसे अच्छी दोस्त होती है। आप कभी भी अकेला महसूस नहीं करते, अगर आपके पास अच्छी किताब है तो आप उनको पढ़िए और मोटिवेट होइए। तो यहाँ पे मुझे अच्छा लग रहा था और ये बुक आज की डेट में मैं पूरी पढ़ ही दूँगी, रात को बैठ के पढ़ूँगी। अभी भी थोड़ी से दो चार पन्ने मैंने पढ़े हैं। तो उसके बाद चलो मेरा आ गया था सुबह का नाश्ता। और देखिए इस टाइम मैंने ना एक ही टाइम खाना कर रखा है। अब देखो ना मैं सुबह उठी हूँ सात बजे और ये खाना मैं खा रही हूँ साढ़े दस बजे। उससे पहले मैंने कुछ भी नहीं खाया तीन साढ़े तीन घंटे से। उसके बाद ये देखो, ये अच्छे अच्छे देखो कितने टेस्टी यमी दिख रहे हैं ना, साथ में प्याज और हरे धनिए की चटनी देते हैं। हरी मिर्च तो मैं नहीं खाती, ये रख देते हैं लेकिन। और ये देखिए इसके अलावा ये पनीर की सब्ज़ी होती है और दाल होती है, नान के साथ तो यही देते हैं। तो इसमें मतलब मैं सब्ज़ी तो मैंने पता है आधी आप देखना मैंने ये इतनी सब्ज़ी दी थी, थोड़ी होती है इसमें, ये भी मैंने छोड़ दी थी क्योंकि मुझसे सब्ज़ी ज़्यादा खाई नहीं जाती है, क्योंकि मिर्च होती है सब्ज़ी के अंदर। बस ये पराठा पराठा मुझे अच्छा लगता है ये वाला आलू का। तो यहाँ पे मैं खाना खा रही थी और मैं एक ही टाइम अभी मैंने खाना कर रखा है और मीठा मैंने बिल्कुल छोड़ रखा है खाना। जैसे मैं पहले स्वीट्स इतनी ज़्यादा खाती थी, इतनी इतनी चॉकलेट्स खा लेती थी, अभी पिछले एक हफ़्ते से ना मैंने मीठा बिल्कुल भी नहीं खाया। ये नहीं कहूँगी कि मेरी डाइट बहुत सही है, मैं बाहर का नहीं खा रही हूँ, लेकिन मैं नमकीन चीज़ें खा रही हूँ। मीठा मैंने बिल्कुल अवॉइड कर दिया, अपनी डाइट से एकदम हटा दिया है कि बॉडी में एंटर होना ही नहीं चाहिए शरीर में मीठा किसी भी तरीके का।
तो इस तरीके से देखो मैं अभी, अब मेरे को मेरा टारगेट है कि अगले बीस दिनों में अपना दो किलो वज़न कम करूँगी। बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा टारगेट मैं रखती भी नहीं हूँ अब, क्योंकि जितना मुझसे हो सकता है मैं उतना ही रखूँगी। बस सत्तर किलो पे लेकर आना है मुझे वेट अपना बहत्तर किलो से, और हो जाएगा क्योंकि अब मैं ज़्यादा खाना नहीं खा रही हूँ। मतलब मेरे को ना सुबह के टाइम एक बार पेट भर के खाना खाना होता है, क्योंकि मेरे को ना पूरा दिन फिर काम करना होता है। और अगर मैं अभी ढंग से एक खाना ना खाऊँ और कम कम खाऊँ तो उससे मेरे को एनर्जी नहीं मिलेगी, क्योंकि पूरा दिन काम करना होता है। तो रात तक लगी रहती हूँ फिर काम करने में। तो मैं बस एक टाइम जैसे अभी मैं अच्छे से खा लूँगी ना ये जैसे दो नान, उसके बाद चाहे फिर मेरे को पूरा दिन मैं कुछ भी ना खाऊँ, मैं रह लूँगी, अपना काम करती रहूँगी, मुझे फिर दिक्कत नहीं होती बिल्कुल भी। और हाँ, लेकिन अगर अभी मैं थोड़ा सा रात को एक गिलास जैसे थोड़ा सा दूध वूध पी लेती हूँ, क्योंकि देखो कहीं ऐसा ना हो ना कि थोड़ा बहुत न्यूट्रिशन भी चाहिए होता है शरीर को। तो ये देखो, ये मैंने इतना देखो दाल दूल छोड़ दी ना <laughs> क्योंकि मुझसे नहीं खाई जाती। तो यहाँ मैं लस्सी पूछ रही थी, बट लस्सी इनके पास थी नहीं, तो मैंने फिर एक गिलास पानी पिया। ये दोबारा से लिया था मैंने थोड़ा सा पानी, तो पानी पी के पैसे दे के उसके बाद बाइक चला के मैं आ गई थी। फिर उसके बाद सीधा अपने घर की तरफ और आके वीडियो की एडिटिंग की।
तो ये देखिए, ये पैसे हैं पाँच हज़ार रुपये मैं अभी एटीएम से आते हुए निकलवा के लेकर आई हूँ और बाकी रखे हुए थे। मैंने कल बताया था आपको कि मैं सब्सक्राइबर सर को पैसे दे रही थी, तो मेरे पास पूरे थे भी नहीं, आठ सौ रुपये कम थे। घर पे नहीं होते इतना रखते ना हम कैश, तो सैंतालीस सौ रुपये के करीब थे, तो पचपन सौ रुपये सर के मुझे देने थे। तो मैं पाँच हज़ार रुपये आज भी निकलवा के लेकर आई हूँ, क्योंकि सर ने बोला था कि वो आज आएंगे, कुछ उनके लिए वो लेकर आए हैं नमकीन भुजिया वगैरह, गुजरात की कोई कुछ होगी, तो वो आज दे के जाएंगे। फिर वो कह रहे थे कि कल फिर वो गुजरात चले जाएंगे। तो मैं आज भी पैसे लेकर आई कि ना नहीं सर अगर आ जाएंगे तो मैं आज भी कोशिश करूँगी सर के पैसे रिटर्न करने के। और देखिए जो आप बात कर रहे हो ना कि हाँ पहले ऐसा हुआ था वैसा हुआ था, तो सबसे पहली चीज़ जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो सर ने क्लियर कर दी। जो बात थी ना, जो भी चीज़ें हुई थी ना, वो वो एक एक चीज़ सर ने क्लियर करी, मेरे को समझाई कि देखो निधि ये बात इसलिए थी, ये बात ऐसे था, तो सब कुछ। क्योंकि मेरा जो कन्फ्यूज़न था वो इस चीज़ को लेके था कि सर ने आ, मुझे मतलब जैसे इस तरीके के जो भी प्रोडक्ट्स भेजे हैं ना सर ने मेरे पास, तो वो रिव्यू के लिए सर ने बोला था कि रिव्यू देना इनका, मतलब वीडियो बना के कि मतलब कैसे लगते हैं मतलब लोगों को, तो मतलब आपको कैसे लगे, आगे रिव्यू देना प्रमोशन का। तो मुझे समझ नहीं आया उस टाइम कि सर का मतलब बिजनेस क्या है, बिजनेस मतलब अलग अलग तरीके के प्रोडक्ट्स का रिव्यू क्यों चाहिए, तो वो चीज़ मुझे समझ नहीं आई थी। तो सर ने मुझे बताया कि वो ना इस तरीके का कुछ बिजनेस करना चाह रहे थे, मतलब जैसे सेलिंग में आगे, इसीलिए वो मतलब चाहते थे कि इसका प्रमोशन के लिए। और सर ने पैसों की बात बोली
कि पैसे मैंने उस टाइम सर मुझसे क्यों नहीं ले रहे थे तो सर ने उसका भी कारण बताया। सर बोलते कि एक्चुअली आपसे पचपन सौ रुपये मुझे लेने थे, लेकिन आपसे मुझे प्रमोशंस का काम करवाना था तो प्रमोशंस में हो सकता था कि मुझे ही आपको पैसे देने पड़ते तो ये जो पैसे आपको मुझे देने थे वो कट जाते प्रमोशन के काम में तो इसीलिए मैं पैसे नहीं ले रहा था क्योंकि वो तो आपको मिलने ही थे। और दूसरी चीज़ मैंने, मेरा वो क्वेश्चन बात ये थी कि ना आप मुझे अपना घर का वो मतलब एड्रेस क्यों नहीं दे रहे हो कि आप कहाँ से हो, क्या हो? तो सर ने मुझे बोला, आपको याद नहीं होगा निधि, जब मैं सबसे पहले यहाँ पे आया था तो मैंने आपको अपना आधार कार्ड भी दिखाया था और अपना प्रॉपर सब कुछ एड्रेस वगैरह आपके पास भेजा था मैंने व्हाट्सएप पे, पता नहीं इंस्टाग्राम पे। तो यहाँ पे तो मेरी शायद गलती रह गई होगी क्योंकि मैं इतनी बिज़ी रहती हूँ ना अपने काम में मतलब मैं पूरा टाइम यूट्यूब पे ऐसे ध्यान होता है कि मैंने ध्यान से मैसेज पढ़ा भी नहीं होगा शायद, वहाँ पे मेरी मिस्टेक रह गई होगी। और चौथी चीज़ जो चीज़ थी यार, पता है क्या बात बात सच्चाई बताऊँ क्या होता है कि माइंड इतना ज़्यादा ना यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बोल बोल के, बोल बोल के लोग सब इतना नेगेटिव कर देते हैं, डरा देते हैं कि देखो आपके साथ ये हो जाएगा, आपके साथ वो हो जाएगा, ऐसा होगा, वैसा होगा, ये होगा। मतलब इतने कमेंट्स, इतनी वीडियोस स्वर्ड पढ़ के देख देख के मैं, मेरा दिमाग भी उस टाइम नेगेटिव हो गया था बहुत ज़्यादा। और मेरे को भी सच में ऐसा मतलब मैं अपने डर गई थी, मुझे लगा कल को कि मैं कभी कुछ मतलब ऐसे मतलब समझ सकते हो ना कि कल को मैं किसी मुसीबत में ना पड़ जाऊँ। इस इस वजह से ना, बल्कि मतलब मैं थोड़ा सा मतलब मैंने सोचा क्योंकि मेरे को कुछ चीज़ें बुरी इस चीज़ की लगी थी कि सर ने मतलब मुझे मतलब कमेंट सर ने कुछ ऐसा किया था वीडियो के नीचे जो मुझे अच्छा नहीं लगा। तो सर ने बोला कि ना कमेंट में ना मैं मतलब आ, मतलब आप ही ने तो बोला था कि विहान मेरी सुनता नहीं है वो नहीं है तो मैंने इसीलिए बोला था कि ना आ, आपका कहना नहीं मानता। और आपने कुछ ऐसा किया था आप, आपने अपने चैनल का नाम चेंज कर दिया था उस टाइम गुस्से में आके कुछ बात थी तो वो चीज़ की वजह से मैंने ऐसा बोला था कि मतलब आपने ऐसा किया तो वो बात थी। तो वो सारी जो भी बातें थी मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो क्लियर हो गई। और सर ने मुझे बोला कि आपने निधि बहुत अच्छा आपको मौका मिल रहा था बिजनेस करने का, मतलब आप अपनी वीडियोस के थ्रू आगे प्रमोट करते, तो आपने वो मौका उस टाइम बिल्कुल ही खो दिया, मतलब बिल्कुल नहीं किया। तो बस यही बात है, यही बात हुई थी। उसके बाद सर विहान से तो वो अटैच है ही, बोलते विहान से तो बहुत लगाव है मेरा, और उसके लिए विहान के लिए कपड़े वगैरह लेकर आए थे। तो अभी भी देख लो आपके सामने मैं पैसे आज भी लेकर आई हूँ। और सर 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 के सर का ये बोलना होता है, देखो बोलते कि हम पैसे के लिए नहीं आए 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 हैं यहाँ पे कि पैसे लेने के लिए आने लग रहे हैं हम यहाँ पे। और वही बात है ना, देखो वो मतलब सर है, उनका अपना बिजनेस वगैरह है जो भी वो करते हैं, तो यही बात है, बाकी मैं अपनी तरफ़ से आज भी कोशिश करूँगी कि सर के पैसे मैं वापस कर दूँ, जो है मैं आज भी लेकर आई हूँ आपके सामने है अकाउंट से निकलवा के। जब सर आएँगे मैं सर पूरी तरीके से पूरी कोशिश करूँगी कि मैं सर के पैसे वापस कर दूँ और कर दूँगी तो वीडियो में ज़रूर बोल दूँगी कि मैंने जो बेडशीट्स थी उनके पैसे सर को रिटर्न कर दिए हैं। तो ठीक है जी, बाकी इतना गलत किसी के लिए मत लिखिए कमेंट में। जो होता है ना, मेरा नेचर है, मैं साफ़ बता देती हूँ, मैं ना तो गलत हूँ और ना ही मैं गलत थी और ना ही मैं कभी गलत होंगी। समझ रहे हो वो चीज़? मैं, मेरा जो कैरेक्टर है वो दूध की तरह प्योर है और अब आप लोग वो कमेंट करना शुरू मत कर देना, मेरे को इतना गुस्सा आता है ना जब मैं ऐसे बोलती हूँ दूध की तरह प्योर है, कमेंट करोगे, आजकल तो दूध में भी मिलावट होती है, तो फिर मेरा जो कैरेक्टर है ना वो गंगा, फिर फिर मेरे पीछे पड़ जाते हैं लोग। क्या बोलूँ मैं, गुलाब जल जितना पवित्र है, ठीक है, मेरा कैरेक्टर गुलाब जल जितना पवित्र है। ठीक है जी, एंड करती हूँ वीडियो को। अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और दोस्तों में फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा और अपना खूब सारा ध्यान भी रखिएगा। Bye bye, take care.